हेलो फ्रेंड, मैं Lingaraj Patel, मेरा चैनल में आप सबका स्वागत करता हूं। आज मैं आप सबके लिए और एक नया रेसिपी लेके आया हूं। आज हम बनाएंगे श्री हनुमान जी के pana Sankaranti के लिए बेल का पना। pana Sankaranti में किस तरह की पना बनाई जाती है मैं आपको इस वीडियो में बना के दिखाऊंगा। आप मेरे बताए हुए तरीके से इसको अगर एक बार बना के पी लेते हैं तो ज़रूर तारीफ़ करेंगे। तो फिर चलिए दोस्तों, ज़्यादा बातचीत ना करके आज की बेल की पना की रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। ये देखिए दोस्तों, हमने पना बनाने के लिए कुछ फ्रूट्स लिए हैं। ये है केला। केला को हमने छोटा-छोटा करके काट लिया है। साथ में ये बड़ा साइज का केला लिया है। इसके साथ लिया है सेब। सेब को भी छोटा-छोटा करके काट लिया है। ये देखिए, ये कच्चा आम, इसको भी हमने कोर लिया है। इसके साथ लिया है नारियल। नारियल को भी हमने कोर के लिया है। और इसके साथ लिया है अंगूर। अंगूर को हमने दो-दो टुकड़ा करके काट लिया है, आप देख सकते हैं। इसके साथ लिया है थोड़ा सा अनार का दाना और थोड़ा सा गुड़। आप गुड़ की जगह चीनी भी ले सकते हैं। बेल का पना बनाने के लिए हमें सबसे पहले चाहिए एक पका हुआ बेल। अभी हम बेल को तोड़ के इसका अंदर का सारा गुदा को निकाल लेंगे। ये देखिए इसमें कितना सारा गुदा है। अभी हम लेंगे एक चम्मच और चम्मच के मदद से इसका अंदर का सारा गुदा को निकाल लेंगे। ये देखिए, बिल्कुल इसी तरह हमें सारा गुदा को निकाल लेना है। और सारे गुदा को निकालने के बाद इसका ऊपर का जो छिलका है इसको हम अलग कर देंगे। आप जब भी बेल का पना बनाएं, एक अच्छा से पका हुआ बेल ही यूज करें। ये देखिए दोस्तों, हमने सारे बेल का गुदा को निकाल लिया है। अभी हम इसमें ऐड करेंगे पानी। हमने यहाँ पे एक गिलास पानी ऐड किए हैं। अभी हम इसको हाथों से दबा दबा के अच्छी तरह से इसमें मिक्स कर लेंगे। इसको हमें मिक्सी में बिल्कुल भी नहीं पीसना है, इसको हाथों से ही दबा दबा के इसमें मिलाना है। ये देखिए, अभी अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अभी हम इसको हाथों से निचोड़ के इसका जो रेशे है, ये देखिए, ये सारे रेशे को अलग कर देंगे। इसको अलग करने के बाद अभी हम इसको एक छन्नी में डाल के अच्छे से छान लेंगे। इससे क्या होगा, जो बाकी बचा थोड़ा बहुत रेशे रहेगा वो भी आराम से निकल जाएगा। छन्नी में डालने के बाद अभी हम एक चम्मच के मदद से इसमें ऐसे गोल गोल करके घुमाएंगे और इसका सारा रस को निकाल लेंगे। ये देखिए दोस्तों, हमने सबको छान लिया है और इसका बाकी बचा हिस्सा को हम अलग कर देंगे। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, ये अच्छी तरह से साफ होके छन गया है। अभी हम इसमें ऐड करेंगे गुड़। ये देखिए, ये गुड़ हमने यहाँ पे तीन छोटा साइज का गुड़ को हाथों से चूरा करके डाल दिया है। अभी हम इसमें ऐड करेंगे केला और गुड़ और केला को इसमें अच्छी तरह से दबा दबा के इसको भी इसमें मिक्स कर लेंगे। इसको मिक्स करने के बाद अभी हमें बिल्कुल भी छानना नहीं है, ये ऐसे ही रहेगा।
अभी अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अभी हम एक एक करके इसमें सारे फ्रूट डालते जाएंगे। अभी हम सबसे पहले इसमें ऐड करेंगे काटा हुआ अंगूर। अंगूर को डालने के बाद इसमें ऐड करेंगे अनार का दाना। थोड़ा सा अनार का दाना को हम बचा के रखेंगे बाद में गार्निश करने के लिए। इसके बाद डालेंगे काटा हुआ सेव। अभी हम इसमें डालेंगे काटा हुआ केला। ये देखिए, इसको भी हम इसमें डाल देंगे। उसमें थोड़ा सा अच्छा टेस्ट देने के लिए इसमें ऐड करेंगे आम। इसको डालने से इसमें हल्का सा खट्टा मीठा टेस्ट आता है। अभी हम इसमें कोरा हुआ नारियल को भी डाल देंगे। और नारियल को डालने के बाद इसमें ऐड करेंगे लड्डू। दोस्तों, ये बूंदी का लड्डू है, मेरे पास बूंदी नहीं था इसलिए मैंने बूंदी का लड्डू को यूज किया है। अभी हम इसमें ऐड करेंगे एक रसगुल्ला। रसगुल्ला को भी हम हाथों से ऐसे निचोड़ देंगे और इसको छोटा-छोटा करके इसमें डाल देंगे। इन सारे चीज़ों को इसमें डालने के बाद अभी हम इसको अच्छी तरह से इसमें मिक्स कर लेंगे। चलिए हम चम्मच से इसको अच्छी तरह से मिक्स करते हैं। अगर आपको इसमें मीठा थोड़ा कम लगे तो आप इसमें बाद में थोड़ा गुड़ ऐड कर सकते हैं, और अगर आपके पास गुड़ नहीं है तो आप चीनी भी डाल के इसको बना सकते हैं। अभी अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अभी हम इसमें ऐड करेंगे दही। हमने इसमें थोड़ा सा दही लिया है। और दही को डालने टाइम हमने इसमें और दो ग्लास पानी भी ऐड कर दिया था। अभी अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अभी हम इसको सर्व करने के लिए दो कांच का ग्लास लेंगे और इसमें डालेंगे चार पांच आइस क्यूब। अभी हम थोड़ा थोड़ा करके इसमें बेल का पन्ना को डालते जाएंगे। दोस्तों, आज मैं जिस तरीके से ये बेल का पन्ना बना के आपको दिखा रहा हूँ, मेरे बताए हुए तरीके से एक बार बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको ये बहुत पसंद आएगा। दोनों ग्लास में डालने के बाद मैंने यहाँ पे एक गुलाब जामुन को दो टुकड़ा करके दोनों ग्लास में आधा आधा टुकड़ा लगा दिया है। अब हम इसका ऊपर डालेंगे दो तीन टुकड़ा अंगूर। अंगूर को डालने के बाद इसका ऊपर डालेंगे थोड़ा सा नारियल। ये देखिए, ये बहुत ही अच्छा लग रहा है। अब हम इसका ऊपर डालेंगे थोड़ा सा अनार का दाना। और ये देखिए दोस्तों, हमारा बेल का पन्ना बन के रेडी हो गया है। दोस्तों, इसी तरह की बेल का पन्ना बना के श्री हनुमान जी के हनुमान जयंती पे प्रसाद के रूप में सेवन किया जाता है। आप अगर चाहे तो इसको घर में ऐसे भी बना के पी सकते हैं, क्योंकि ये बहुत ही healthy drinks है। और गर्मी का मौसम में तो आप इसको घर में जब मन चाहे बना के पी सकते हैं। दोस्तों, आज के मेरा बेल पना का रेसिपी आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो फिर मिलते हैं मेरा नेक्स्ट वीडियो में और एक नया रेसिपी के साथ। Thanks for watching my video friends.